Hi friends, welcome to Dakshin Swad. तो क्या आपने कभी अदरक की खट्टी मीठी अचार खाई है? तो आज मैं ऐसी ही एक रेसिपी लेकर आई हूँ, puli inji. तो चलो देखते हैं कैसे बनता है हमारा puli inji. तो सबसे पहले हमें अदरक को बिल्कुल बारीकी काटना है, फाइनली चॉप करना है। या तो आप चाकू से काट सकते हो, अगर आपके पास चॉपर है आप चॉपर का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर चॉपर का यूज़ किया हुआ है। अब हम इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए 100 ग्राम फाइनली चॉप्ड ginger, बारीकी कटा हुआ अदरक, 10 से 12 शैलोट्स या छोटी जो प्याज आती है वो। अगर आपके पास छोटी प्याज नहीं है तो आप बड़ी प्याज भी ले सकते हैं। करी पत्ता, एक बड़े नींबू के साइज़ में इमली और एक बड़े नींबू के साइज़ में गुड़, दोनों ही इक्वल मेजरमेंट में लेना है। आधा टीस्पून कश्मीरी चिली पाउडर, सवा टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टीस्पून धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। और तड़के के लिए एक टीस्पून तेल, थोड़ा सा मस्टर्ड और थोड़ा सा ड्राई रेड चिली। तो चलो देखते हैं हमारा puli inji कैसे बनाते हैं। puli inji बनाने से पहले हमने जो इमली लिया था उसे हमें सोक करना है। उसे एक गिलास पानी में सोक करके, सोक होने के बाद उसे अच्छी तरह निचोड़ने के बाद उसको स्ट्रेन करके हमें हटा के रखना है। तो चलो puli inji बनाना शुरू करते हैं। एक पैन में एक टेबलस्पून तेल डालिए। मैंने यहाँ पर कोकोनट ऑयल का यूज़ किया है, आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। अब उसमें हमने जो अदरक बारीकी काट के रखा हुआ था उसको अच्छी तरह फ्राई करना है। बिल्कुल डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक आप अच्छी तरह फ्राई कीजिएगा। उसके बाद उसी बर्तन में एक और टेबलस्पून तेल डालकर तड़के के लिए mustard, dry red chilli, करी पत्ता और जो प्याज हमने काट के रखा था उसको अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। अब हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और कश्मीरी रेड चिली पाउडर तीनों डालकर एक मिनट के लिए सौटे कर लीजिएगा।
उसके बाद हमने जो अदरक फ्राई करके रखा हुआ है उसको डालना है इसमें। तो मैंने हल्का सा हल्का सा ही उसको पाउडर किया है क्योंकि मुझे थोड़े चंक्स पसंद है, इसलिए। उसको थोड़ा मिक्स करने के बाद हमने जो इमली का पानी स्ट्रेन करके रखा हुआ है उसको इसमें डाल दीजिए। अब स्वाद अनुसार नमक डाल के अच्छी तरह इसमें उबाल आने देना। बिल्कुल अच्छी तरह बॉईल होने के बाद हमें इसमें गुड़ डालना है। गुड़ डालने के बाद बिल्कुल मीडियम फ्लेम में इसको कुक होने दीजिए। अच्छी तरह कुक होने के बाद आप देख सकते हैं ये इस कंसिस्टेंसी में हमें इसको लाना है। अगर आपको लग रहा है खट्टा ज़्यादा है या मिर्ची ज़्यादा है तो आप थोड़ा और गुड़ डाल सकते हैं और इसके टेस्ट को आप बैलेंस कर सकते हो।
आई होप आज का रेसिपी आपको बहुत पसंद आया होगा। ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा। Please subscribe and support my channel. Also please press the like button. Thank you. Bye.